प्यारे बच्चों, Rishikul Online School में आपका स्वागत है। आज हम अपनी पाठ्य पुस्तक का पाठ पाँच पढ़ेंगे, जिसका नाम है Jaise ko Taisa। Ujjain नगर में हरिदास नामक एक ब्राह्मण रहता था। वह भिक्षा मांगकर अपना गुजारा करता था। भिक्षा यानी भीख। एक दिन उसे भिक्षा में एक सेर चावल मिले। मौसम खराब होने के कारण वह चावल पका नहीं पकाया। उसी नगर में सुनंदा नामक एक औरत रहती थी। हरिदास ने सुनंदा को चावल दिए और उन्हें पकाने के लिए कहा। सुनंदा ने कहा, उसके घर में चावल पकाने के लिए हांडी नहीं है। तब हरिदास ने उसको एक हांडी दी और कहा कि इसमें पका दो। तो यह कहानी है एक ऐसे आदमी की जिसका नाम हरिदास है और जो दूसरों के साथ बुरा करता है और अंत में उसके साथ भी बुरा होता है। सुनंदा ने हंडिया में चावल पकाए और हरिदास के सामने लाकर रख दिए। हरिदास को हंडिया में एक पाव चावल कम लगे। हरिदास ने कहा, बहन, यह हंडिया कह रही है कि तुमने इसमें से एक पाव चावल निकाल रहे हैं। सुनंदा बोली, क्या तुम्हारी हंडिया बात करती है? इस हंडिया के बोलने से ही तो मेरे पेट का गुजारा होता है। सुनंदा हंसी और बोली, हरिदास भाई, मैं अकेली हूँ, मेरा कोई नहीं है। यह हंडिया मुझे दे दो, मैं इससे बात करूंगी तो मेरा समय कट जाएगा। जितने पैसे तुम मांगोगी मैं तुम्हें दूंगी। तो हरिदास ने कहा, इसकी कीमत पूरे दो हजार रुपये है। मैं दो हजार रुपये में यह बोलने वाली हंडिया तुम्हें दे सकता हूँ। यदि तुम इतना पैसा दे सकती हो तो इस हंडिया को ले सकती हो। इस प्रकार से हरिदास ने सुनंदा को मूर्ख बनाया। सुनंदा ने हरिदास को दो हजार रुपये दिए और हंडिया ले ली। हरिदास रुपये लेकर चला गया। सुनंदा ने उत्सुकता के साथ हंडिया के सामने एक ग्लास लाकर रखा और हंडिया से पूछा, हंडिया बता, मैंने क्या लाकर रखा है? हंडिया ने कुछ ना कहा तो सुनंदा ने उसके सामने तरह-तरह की चीजें लाकर रख दी और सवाल किए, पर हंडिया कुछ ना बोली। सुनंदा को हरिदास के छलावे पर क्रोध यानी गुस्सा आ गया और वह बहुत दुखी हुई। उधर हरिदास को दो हजार रुपये मिल गए थे। वह चल पड़ा। रास्ते में सुनसान रास्ता था। एक कुत्ता उसके पीछे लग गया तो हरिदास ने उसको पकड़कर रस्सी से बांध लिया और अपने साथ लेकर चल पड़ा। उधर से एक अफसर घोड़े से गुजर रहा था। उसने देखा कि हरिदास कुत्ते पर सवार होकर जा रहा है। अफसर ने हरिदास से पूछा, यह बताओ, यह कुत्ता अच्छा है कि मेरा घोड़ा?
आपका घोड़ा मेरे कुत्ते के मुकाबले कहीं से भी अच्छा नहीं है। दिन भर घास, दाना देना, पानी पिलाना होता होगा, फिर मालिश करनी पड़ती होगी। एक आदमी को उसकी देखभाल में लगे रहना होता होगा, पर मेरा कुत्ता ऐसा नहीं है। जहाँ छोड़ दो, वहीं अपना भोजन तलाश कर लेता है, यानी ढूंढ लेता है और खा पी कर घर आ जाता है। तो इस प्रकार से अब हरिदास ने उस अफसर को मूर्ख बनाने के लिए सोचा। तो हरिदास ने कहा, इसने आज तक मुझे तंग ही नहीं किया, इस लिहाज से तो मेरा कुत्ता अच्छा है। तो अफसर बोला, हरिदास, क्या तुम हमारे घोड़े के बदले में इस कुत्ते को दे सकते हो? हरिदास ने ना नुकुर की, मना किया तो अफसर जिद करने लगा। अंत में हरिदास ने कुत्ता अफसर को दे दिया और उसका घोड़ा ले लिया। इस प्रकार से कुत्ता देकर और घोड़ा लेकर हरिदास ने उस अफसर को भी मूर्ख बनाया। पहले हरिदास ने सुनंदा को मूर्ख बनाया, बोलने वाली हांडी देकर और उसके बाद अफसर को उसको कुत्ता देकर। अफसर ने पूछा, इस कुत्ते पर सवारी करते समय इसे काबू में कैसे रखूंगा? हरिदास ने बताया, लचीली छड़ी के दो तीन चाबुक इसकी पीठ पर जमा देना, तुरंत ही काबू में आ जाएगा। हरिदास शान से घोड़े पर बैठकर चला गया। उधर अफसर ने कुत्ते पर बैठकर उसको आगे बढ़ाना चाहा, पर कुत्ता तो टस से मस ना हुआ। अफसर ने छड़ी से कुत्ते की पिटाई की। कुत्ता गुस्से में आ गया और गुर्रा कर अफसर पर लपका और उन्हें काट कर भाग खड़ा हुआ। अफसर को काटो तो खून नहीं, क्योंकि घोड़ा भी हाथ से गया और कुत्ता भी। अब हम दूसरा भाग आगे की कहानी में।